हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के लिए लेकर के आई हूं हरी मिर्च, लहसुन और गाजर का बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसानी से बनने वाला अचार। और फ्रेंड्स आप इस अचार को स्टोर करके एक से दो साल तक खा सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। यहाँ पर लिया है मैंने हरी मिर्च, गाजर और लहसुन। गाजर को मैंने छील लिया है और मैंने यहाँ पे तीनों चीज़ों को अच्छे से वॉश करके बिल्कुल ड्राई कर लिया है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स। आप इसे या तो फ़ैन के नीचे सुखा दें या धूप में रख दें थोड़ी देर के लिए, या फिर किसी कॉटन के कपड़े से आप इसे ड्राई कर लें। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीनों चीज़ों को अच्छे से बिल्कुल ड्राई कर लिया है। अब मैं इसे कट कर दूँगी क्योंकि जो लहसुन है ना वो काफ़ी बड़े बड़े हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने ना हरी मिर्च को बीच में से कट कर लिया है, लहसुन को भी मैंने छोटे टुकड़ों में कर लिया है और गाजर को भी मैंने कट कर लिया है। तो यहाँ पे तीनों चीज़ों को अब मैंने कट कर लिया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर। नमक नहीं ऐड करना है, सिर्फ हल्दी पाउडर ऐड करना है। हल्दी पाउडर ऐड करके अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे हम। और आप इसमें चाहे तो अदरक भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसे धूप में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए। तो यहाँ पर मैंने इसे नैपकिन के ऊपर फैला दिया है। आप चाहे तो किसी भी कॉटन कपड़े के ऊपर इसको फैला दें और इसको सूखने दें दो से तीन घंटे के लिए, ताकि इसका सारा जो मॉइस्चर है ना वो पूरा ख़त्म हो जाए। इस तरीके से आप जब सुखा करके बनाएंगे ना तो अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। और तब तक हम यहाँ पे एक मसाला रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है दो चम्मच सरसों। हमें यहाँ पे सरसों का यूज़ करना है, राई का यूज़ नहीं करना है। तो सरसों को मैंने हल्का सा भून लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे जीरा। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून जीरा ऐड किया है। जीरा को भी भून लेंगे थोड़ी देर। तो यहाँ पे मसालों को लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट करना है बस। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सौंफ। तो मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून सौंफ ऐड करूँगी, क्योंकि सौंफ का जो फ्लेवर है ना अचार में बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पे मैंने ऐड किया है तीस से पैंतीस खड़ी काली मिर्च और एक टेबल स्पून ऐड कर देंगे इसमें साबुत धनिया। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून मंगरेल, आप इसे कलौंजी भी बोलते हैं। तो बस सभी मसालों को डाल करके अच्छे से हम इसको भूनेंगे थोड़ी देर। बहुत ज़्यादा हमें इसका कलर नहीं चेंज करना है, बस हल्का सा भून लेंगे। जब मसाले भून जाते हैं ना तो बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मसाले जो है भून गए हैं, बस कुछ मिनट ही इनको भूनने होते हैं। देखिए इनका कलर बहुत ज़्यादा हमें चेंज नहीं करना है मसालों का। अब मसालों को ठंडा होने देते हैं, उसके बाद हम इसे पीस लेंगे। आप चाहे तो फाइन पाउडर भी बना सकते हैं, नहीं तो आप इसे दरदरा पीस सकते हैं। फिर हम तेल गरम करेंगे अचार में डालने के लिए। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ डेढ़ कप सरसों का तेल। यस फ्रेंड्स, हमें अचार के लिए सरसों के तेल का ही यूज़ करना है। तो यहाँ पे तेल को पहले हमें अच्छे से गर्म कर लेना है, जब तक कि तेल में से बिल्कुल धुआं ना आने लगे। फिर उसके बाद हमें यहाँ पे तेल को ठंडा कर लेना है। तो तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। और यहाँ पे देखिए जो सब्जियाँ हमने कट करके रखी थी ना धूप में, वो भी अच्छे से ड्राई हो गई, इनका जो मॉइस्चर है ख़त्म हो गया है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाले। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून अजवाइन। आमचूर पाउडर ऐड करेंगे इसमें खटास के लिए। तो मैंने यहाँ पर ये डेढ़ टेबल स्पून आमचूर पाउडर ऐड कर दिया है।
और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी अब जो मसाले हमने पीस कर रखे हैं तो मैंने यहाँ पे मसालों को देखिए दरदरा ही पीसा है। और मैं यहाँ पे फ्रेंड्स सारे जितने भी मैंने मसाले पीसे थे ना, सारा मैं इसमें डाल दूँगी। यहाँ देखिए पूरा मैंने मसाला डाल दिया है। और यहाँ पे जो ऑयल है ना, वो भी हल्का सा, बस हल्का सा ही गर्म रहना चाहिए। तो अब यहाँ पे ये ऑयल हम डाल देंगे इसके ऊपर। सरसों का जो तेल होता है ना, उसका जो फ्लेवर होता है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए यहाँ पे तेल को ना गर्म करके डाला जाता है। आप इसमें चाहे तो कुकिंग ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, अगर आप मस्टर्ड ऑयल इसमें नहीं डालना चाहते हैं तो। सभी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स सभी मसालों को और ऑयल को अच्छे से मिक्स कर लेना है अचार में। और मैंने यहाँ पे सारा मसाला डाल दिया है, पर अगर आप कम मसाला खाते हैं तो आप मसाला कोई ज़रूरी नहीं कि आप पूरा मसाला ऐड करें। तो यहाँ देखिए अच्छे तरीके से ये मिक्स हो गया है और अभी मैंने इसमें नमक नहीं ऐड किया था तो अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक जितना आप खाते हैं ना, उससे ज़्यादा ही नमक इसमें डालिएगा। तो मैंने यहाँ पर इसमें ये तीन टेबल स्पून नमक डाल दिया है भर के। अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। नमक डालने के बाद और लास्ट में फ्रेंड्स मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून विनेगर। इससे जो अचार होगा ना वो ख़राब नहीं होगा और अचार में ना एक खटास भी आएगा विनेगर से। तो विनेगर डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने यहाँ पर वाइट विनेगर लिया है। तो बस देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो मिक्स अचार है ना, ये बन के रेडी हो गया है। खाने में ये बहुत ही टेस्टी होता है और ख़राब होने का डर बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पर मैंने एक कांच का कंटेनर लिया है। आपको ध्यान रखना है कि कंटेनर को आपको अच्छे से ड्राई कर लेना है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। आप इसे धूप में रख दें या फिर कॉटन के कपड़े से आप इसे बिल्कुल ड्राई करके ही आप इसमें अचार डालिएगा। और कोशिश करिएगा कि आप जो भी आप कंटेनर लेना वो कांच का रहे, क्योंकि कांच के कंटेनर में जो अचार होता है ना वो ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो कंटेनर में जो अचार है ना भर लिया है। अब इसके ऊपर से मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल जो मैंने गरम करके रखा था और बाद में मैंने फिर से इसमें ये हाफ़ कप मस्टर्ड ऑयल गरम करके इसमें डाला था। तो यहाँ पर मैंने टोटल इसमें दो कप ऑयल का यूज़ किया था। तो बस अब इसको अच्छे से कवर कर देंगे और यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें, ताकि सारा जो हमने ऑयल डाला है और सारे जो मसाले हैं ना वो अच्छे से मिक्स हो जाएँ अचार में। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है और यहाँ पे फ्रेंड्स अब आप जो अचार है ना ये बन के रेडी हो गया है। तो आप इसे सिर्फ दो से तीन घंटे के लिए आप इसे धूप में रख दीजिए, तीन से चार दिन के लिए सिर्फ। ज़्यादा देर इसको धूप में मत रखिएगा, नहीं तो उससे भी अच्छा अचार जो होता है ना उसका कलर काला हो जाता है। तो ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो से तीन घंटे आप इसे दो से तीन दिन तक धूप में रख देंगे ना तो जो अचार है ना ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा खाने के लिए। और मैं आपको एक बार इसे ओपन करके दिखा देती हूँ कि दिखने में कैसा लग रहा है। ये ये अचार इतना टेस्टी होता है ना कि आप इसे तुरंत खा सकते हैं। आप लोगों को फ्रेंड्स अचार की रेसिपी कैसी लगी, रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। मैं मिलूँगी आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।